नमस्ते दोस्तों आप सबों को स्वागत है जेके स्टेडी चैनल में आप सबों को पता है कि इस वर्ष मतलब दोहजार ताइस में ICC Men's Cricket World Cup दोहजार ताइस का आयोजन हमारे देश इंडिया में किया जा रहा है और वो आयोजन जो किया जाएगा जो भारत इसका होश्ट करेगा वो होगा 5 अक्टूबर से लेके 19 नवंबर 2023 तक भारत में किया जाएगा और आप सबों को पता होगा कि ये जो वर्ड कप जो होगा वो 13th एडिशन होगा क्रिकेट वर्ड कप का ये 13th एडिशन होगा ये चीज आप लोगों को जानना है और आप सबों के लिए ये जानना है कि ये जो वर्ड है वो आपका भारत में इसका आयोजन किया जाएगा और आप सबी को यहाँ पे जो देख रहे हैं वो है ICC Men's Cricket World Cup 10 2023 का ये ओफिसियल लोगो है आप सबों को पता है जब एक इवेंट और्गनाईज किये जाते हैं तो उसका एक लोगो त्यार किया जाता है जो ओफिसियल लोगो रहता है तो ICC Men's Cricket का ये ही आपका ओफिसियल लोगो है जो आप यहाँ पे स्क्रीन में देख रहे हैं तो आज का वीडियो में मैं यही बताना चाहता हूँ कि जो भारत में World Cup हो रहा है तो भारत के किस किस स्टेडियम में इस खेल का आयोजन किया जाएगा आज की वीडियो में मैं यही बताना के कोशिश करूँगा कि जो World Cup जो होने वाला है तो 10 स्टेडियम में इसका मैच खेला जाएगा तो वो कौन-कौन से स्टेडियम है उन सब को बारे में मैं यहाँ पर आपको बताने जा रहा हूँ और यहाँ पर टोटल आपका 48 मुकाबले खेले जाएगे ठीक है 48 मुकाबले मतब 48 मैच जो भारत के 10 काफी सुन्दर स्टेडियम में यह टुर्णामेंट खेला जाएगा ICC World Cup 2023 तो हमनों सुरू करते हैं तो पहला स्टेडियम है जैसे आप सभी को देख रहे हैं यहाँ पर स्क्रीन में नरिंद्र मोदी स्टेडियम आप सब को पता है यही भारत का नहीं विश्वा का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम माना गया है ठीक है और यह जो स्टेडि किया गया है और स्टेडियम की स्थापना आप सबों को पता होना चाहिए जो स्टेडियम है वह 1982 इसमें हो चुकी थी और यह जो स्टेडियम उसका नवीनी करन किया गया है ठीक है 2006 में इसका नवीनी करन किया गया है मने स्टेडियम का निर्वान हो चुका था 1982 में लिकिन इस टेडिम उसका नमीनी करन किया गया है। तीक है। और इस टेडियम में आपको 3 पीच देखने को मिलेगी एक नया OutField बनाया गया है। और जितने भी यह स्टेडियम है अत्या धुनी की रुप से इसके त्यार किया गया है। और इसका बैठने का छमता है जितने दर्सक हैं वो 130,000 जैसे दर्सक यहाँ पे एक साथ बैठ के क्रिकेट का मैच देख सकते हैं चलिए अगला इस्टेडियम है आपका इडेन गार्डेन ठीक है आप सबों को पता है इडेन गार्डेन कहां है वो है आपका कलकत्ता में इडेन गार्डेन जो है भारत का सबसे बड़ा और बैठने की छमता के मामले में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है ठीक है पहला आपका कौन सा हो गया नरेंद्र मोदी स्टेडियम और यह जो इडेन गार्डेन है वो भारत और दुनिया का तीसरा सब के इडिन गार्डेन और तीसरा है आपका तीसरा है आपका वन खेड़े स्टेडियम वन खेड़े स्टेडियम आपका मुंबए में है और 2011 वर्ल्ड कप जब हुआ था 2011 में तो उसके बाद इसका नवीनी करन किया गया है और वर्तमान समय में यहां बैठने की छमता बढ़ा कर 45,000 कर दी गई है ठीक है और यहां यही स्टेडियम है जहां पर 2011 वर्ल्ड कप जब हुआ था क्रिकेट का तो फाइनल मुकाबला भारत ने यहीं पर जीता था और किसक अटल बिहारी ठीक है भारत रतन स्री अटल बिहारी वाचपिये एक काना क्रिकेट स्टेडियम ठीक है और यह जो क्रिकेट स्टेडियम है वो भारत के युप्तर प्रदिस के लखनों सहर में इस्तित है और इसमें बैठने की चमता 50,000 के लगबग है और यह कहा जाता है कि यह भारत का पाँच्वा सबसे बड़ा अंतराष्ट्य क्रिकेट स्टेडियम है पहले जब यह स्टेडियम का नाम अटल भिहारी वाच जाता था तो जब अभी IPL में आप सबों को पता है कि लखनों का भी टीम जुड़ गया है तो जो IPL फ्रेचाइजी जो लखनों सूपर जोइंट का ये एक घरिलू मैदान की रूप में भी इसे माना गया है ठीक है चलिए अगला है महराष्ट क्रिकेट एशोसियेशन स्टेडियम महराष्ट का जो पूने सहर है वहीं पर ये क्रिकेट स्टेडियम स्टीथ है और इस स्टेडियम को संचालन आपका महराष्ट क्रिकेट एशोसियेशन के पास है वही इसका संचालन करता है और यह जो पूने जी लेके पूने भी है उसी के बगल में इस्थित है और ये जो क्रिकेट स्टेडियम है वो महराष्ट क्रिकेट स्टेडियम अम आपकी जगा महराष्ट क्रिकेट टीम और महराष्ट महीला क्रिकेट टीम का घरेलू मैदान भी है और महराष्ट क्रिकेट एसोसियेशन के ये मुख्याले भी मा जाता है और जो स्टेडियम का जो छमता है वो 37,000 दर्सक यहां पे बैठ सकते हैं तो अगला स्टेडियम है राजियो गांधी अंतराष्टी क्रिकेट स्टेडियम तो आप सबों को पता है यह जो स्टेडियम है वो हैदराबाद में स्टीट है और यह उपल नामा का स्थान प इंडियन प्रीमेर लीग का मतलब IPL के मैच के साथ साथ कई अंतराष्टी खेलों के भी मेजबानी कर चुका है राजियो गांती अंतराष्टी क्रिकेट स्टेडियम और अगला स्टेडियम है अरुन जेटली स्टेडियम जो भारत की रादानी दिल्ली में स्थित है और इस साथ कोटला स्टेडियम के नाम से जाना जाता था और इस स्टेडियम की स्थापना है अरुन जेटली स्टेडियम की स्थापना 1883 में की गई थी मतलब यह पूराना स्टेडियम है कह सकते हैं जब भारता जाद नहीं हुआ था उससे पहले इस स्टेडियम की स्थापना कर च घ्रकाइगाई गई है ठीटेक है। उसका अगला स्टेडियम है आपका इंचिज्नस्वामी स्टेडियम बैंगलूर मतलब बैंगलूर कहाँ है। आपका करनाट क्रनाट के बैंगलूर सहर में यह एश्तित किए दारान लगभक 40,000 लोग बैठ सकते हैं। ठीक है और चिन्नसवामी स्टेडियम 2000 से भारत का राष्टे क्रिकेट अकादमी भी है और 2000 में BCCI द्वारा बैंगलोर को राष्टे क्रिकेट अकादमी के रूप में चुना गया है ठीक है तो ये एक स्टेडियम है जो बैंगलोर का है यहां पर भी आपको क्रिकेट मैच जो cricket association आप सब आंको पता है यह जो stadium है वह आपका धरम सालता है हिमाचर प्रदेश में है तो यह Chumta है बोin penguin a jagdara यह जो stadium है बृषवत कर सबसे ऊचा स्टेडियम कहलाता है विश्वा का सबसे उच्चा स्टेडियम कहलाता है और इसके जो प्रिष्ट भूमी बताईगी है धौलादार पहार सिंखला के रूप में बर्प से धकी है अब पहार के इस अस्थल पर शांती को बढ़ाते हैं एक और प्रभावस अलवी सिस्था इसका खुलापन और छोटे अकार की स्टेंड है इसकी चमता लगभग 25,000 बताईगे लेकिन आप चमता 23,000 यहाँ पर बताया गया है तो यह स्टेडियम है वो आपका इस प्रकार दिखाई देता है यह है आपका धरम साला क्रिकेट स्टेडियम जो हीमाचल प्रदेश क्रिकेट के द्वारा इसका संचालन किया जाता है तो चलिए आज के वीडियो में आप सब होने जाना है कि जो क्रिकेट वर्ल्ड कप होने वाला है 2023 का आपका 5 अक्टूबर से लेके 19 नौवंबर तक इसका भारत के 10 क्रिकेट स्टेडियम में इसका मेजबानी किया जाएगा और हमार चलिए आज की इस वीडियो को मैं यह पर समाप्त करता हूं इसी प्रकार के नोलेज पाने के लिए चैनल को जो लोग नए हैं जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं वह चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तब तक मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक आप अपने लोगों का अपने घरवालों का ध्यान दिजिए खुद का ध्यान दिजिए तब तक आप लोग जरू जरू इस नए वीडियो का इंतिचार कीजिए कि बहुत बहुत धन्यवाद